अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज मैं बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी, जो कि है मटर और कीमा। इससे पहले मैं कीमा करेले की रेसिपी, आलू कीमा की रेसिपी और मटर कीमा की भी शेयर कर चुकी हूँ। और इसके अलावा शिनवारी बीफ कीमा की बहुत ज़बरदस्त और डिलीशियस सी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ। अगर आप देखने में इंटरेस्टेड हैं तो उसका लिंक भी मैं नीचे दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने बीफ का कीमा लिया है एक किलो। इसके अंदर कुछ आ, आ, इसके बीफ के पीसेस भी हैं, थोड़ी सी बोन्स भी हैं। अगर आप चाहें तो सिर्फ कीमा भी ले सकते हैं। तो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ तीन ग्लास पानी। अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो आप उसी हिसाब से पानी डालिएगा। तो मैं कुकर के बगैर इसको बना रही हूँ तो मैंने तीन ग्लास पानी ऐड कर दिया है। उसके बाद मैंने डाल दिए इसके अंदर दो अदद बड़े प्याज। अगर छोटे प्याज हैं तो आप तीन डालिएगा। और एक चम्मच जो होता है वन टेबल स्पून भर के मैंने डाल दिया है अदरक का पेस्ट। अदरक डालने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ लहसुन के जवे, जो कि मैंने डाले हैं दस से बारह अदद। और लहसुन के जवे मैंने साबुत ही डाल दिए हैं क्योंकि जहाँ कीमा और गोश्त वगैरह गलेगा तो ये बहुत जल्दी से गल जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें हरी मिर्चें, जो कि मैंने पाँच से छः अदद ली हैं। अगर ज़्यादा कड़वी हैं तो आप कम कर सकते हैं, उनको मैंने चॉप करके डाल दिया है। उसके बाद मैंने डाल दिए दो अदद इसमें टमाटर, उसका छिलका रिमूव कर दिया था। अगर छोटे टमाटर हैं तो आप तीन डालिएगा, इसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा और इसी का मसाला बनेगा। वन थर्ड टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ इसमें नमक का, यानी नमक बहुत ज़्यादा भरा हुआ नहीं था, तो आपने नमक पहले स्टार्ट में कम ही रखना है ताकि तेज़ ना हो जाए। हाफ़ टेबल स्पून मैंने डाल दिया है मिर्चों का पाउडर। हाफ़ टेबल स्पून ही मैं इसमें हल्दी डाल दूँगी। नमक मिर्च आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आप कम खाते हैं तो कम डाल लीजिए। और एक चम्मच भर के वन टेबल स्पून में डाल रही हूँ सूखा धनिया क्रश किया हुआ। तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद हमने इसको अच्छा सा मिक्स कर देना है। और मिक्स करने के बाद मैं इसका <clears throat> ढक्कन लगा दूँगी और इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी मीडियम आंच पे, जब तक इसका पानी ड्राई हो जाए और कीमा अच्छी तरीके से गल जाए। तो अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो आपने इसको तकरीबन पाँच से दस मिनट लगाना है, क्योंकि इसमें बीफ के पीसेस भी हैं तो वो अच्छे तरीके से गलने चाहिए, वरना कीमा तो बहुत ही ज़्यादा जल्दी गल जाता है। और अगर ये जस्ट कीमा होता तो इसमें पानी मैं कम डालती, तो मैंने इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाला है क्योंकि मैं कुकर में नहीं बना रही। तो ये इसको जोश आना शुरू हो चुका है। तो हमने थोड़ी देर के बाद इसको खोल के देखना भी है। पाँच से सात मिनट के बाद इसको खोल के हम चेक करते जाएंगे और थोड़ा सा मिक्स भी करते जाएंगे, क्योंकि समटाइम्स जो कीमा है वो पकते पकते उसमें गुठलियाँ सी बनना शुरू हो जाती हैं अगर हम उसको नहीं हिलाते तो। तो इसको हिलाते रहिए थोड़ी थोड़ी देर के बाद और दोबारा से ढक दें ताकि ये अच्छे तरीके से गल जाए। और जैसे जैसे ये गलेगा, इसके अंदर जो लहसुन होगा, जो प्याज होगा, वो ख़ुद ही मैश होता रहेगा गल के। तो वो उसका अच्छा सा मसाला बन जाएगा। तो इसको आपने कवर कर देना है और ये पानी जो है वो ऑलमोस्ट ड्राई हो चुका है। इसमें मैं डाल रही हूँ अब ज़ीरा, जो कि मैंने डाला है हाफ़ टेबल स्पून। और ज़ीरे को हमेशा हाथ के साथ मसल के डाला करें, उसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। तो ये पानी ड्राई हो चुका था, इसमें मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया है ताकि इसको हम भून लें अब। तो हाफ़ कप मैंने डाला है कुकिंग ऑयल। अगर आप चाहें तो आप घी भी यूज़ कर सकते हैं। और कम कुकिंग ऑयल मैंने इसलिए डाला क्योंकि इसमें ये जो आप देख रहे हैं, ये फ़ैट के पीसेस हैं। अगर आप इनको पसंद नहीं करते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, या इसको आप इसमें से ना, इसमें ना डलवाइए, इसको शामिल नहीं कीजिए। तो मुझे ये पसंद है तो मैंने इसमें डाले हैं ये। तो इसको हमने अच्छे तरीके से भून लेना है और आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे कीमा भून रहा है उसका कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा होता जा रहा है। पाँच से सात मिनट भूनने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे आधा किलो मटर के दाने जो मैंने निकाल के धो के रखे हुए थे। तो हमने मटर डालने के बाद इसको दोबारा से भूनना है, तकरीबन तीन से चार मिनट अच्छे तरीके से भूनेंगे और भूनने के बाद हम इसके अंदर बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। पहले कीमे को हमने अच्छे तरीके से भून लेना है, तकरीबन पाँच से सात मिनट ज़रूर भूनिएगा ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा सा आए। जब इसको हम नहीं भूनते तो इसमें प्याज की मिठास रहती है जो अच्छी नहीं लगती, तो इसलिए भुनाई बहुत मैटर करती है, आपने ज़रूर भूनना है इसको। और मटर डालने के बाद भी इसको मैंने तीन से चार मिनट अच्छे तरीके से भून लिया है, बहुत ही ज़बरदस्त सा कलर आ रहा है। मटर बहुत अच्छे फ्रेश ग्रीन लग रहे हैं हमारे। थोड़ी थोड़ी देर के बाद हिलाते रहिए क्योंकि इसमें पानी नहीं है तो नीचे लगने का ख़तरा होता है, इसलिए आपने इसको हिलाते रहना है। बहुत अच्छी सी हमारी भुनाई हो चुकी है। तो अब हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है ताकि जो हमारे मटर हैं वो तकरीबन भूनते भूनते हाफ डन तो हो जाते हैं। तो पानी हमने इसलिए ऐड करना है ताकि जो हमारे मटर हैं थोड़े से कच्चे हैं, उनमें जो कसर है वो भी बिल्कुल अच्छे तरीके से गल जाए। तो मैंने हाफ़ कप जो पानी है वो डाला है, बहुत ज़्यादा हमने नहीं डालना। तो बस इसी पानी से जो है वो स्टीम पैदा होगी और हमारे अच्छे से मटर गल जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। और ये तकरीबन दो से तीन मिनट लगे हैं, मैक्सिमम चार से पाँच मिनट में हमारे मटर गल गए थे बहुत अच्छे से। तो अब मैं डाल रही हूँ one pinch black pepper powder, यानी काली मिर्च का पाउडर, एक चुटकी जितना, बहुत ज़्यादा नहीं डाला मैंने। हाफ़ टेबल स्पून में डाल रही हूँ इसमें गरम मसाला पाउडर।
अगर आपने इसको कम मिर्चें रखनी है तो आप काली मिर्च को इसमें स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है मीट के साथ। तो मैंने इसमें ये डाला है और ये चीज़ें हमने एंड पे डालनी होती हैं, गरम मसाला और काली मिर्च, ताकि हमारी जो डिश का कलर है वो डार्क ना हो। ये बिल्कुल डिश आउट करने से थोड़ी देर पहले हम डालते हैं इनको। तो आप देख रहे हो बहुत ही ज़बरदस्त सा कलर आ रहा है। तो ऑलमोस्ट हमारी डिश बिल्कुल डन हो चुकी है। हमने अब इसमें डालना है हरा धनिया। अगर आप चाहें तो आप हरी मिर्चें भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो ये हमारी डिश बिल्कुल रेडी है, इसको डिश आउट करेंगे और दिखाएंगे आपको इसकी फ़ाइनल लुक। तो ये हमारा कीमा और मटर बनके बिल्कुल रेडी है, बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी लग रहा है। और आप इसको बना के देखेंगे तो आप नोटिस करेंगे कि ये बहुत ही ज़्यादा मज़े का बनता है। तो आप इस तरीके से ज़रूर भी इसको बनाइएगा, खाइएगा, एंजॉय कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। तो मैं नीचे वीडियोस में दे दूँगी बीफ शिनवारी कीमा कढ़ाई की रेसिपी का लिंक भी, आप वो भी ज़रूर चेक कीजिएगा। कीमा करेले जो मैंने बनाए थे वो, और आलू कीमा की रेसिपी है, मटर कीमा की रेसिपी भी ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुकी हूँ, तो आप ज़रूर नीचे देखिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे दुआ में याद रखिए। टेक केयर, गुड बाय, अल्लाह हाफिज़।